Hello everyone, welcome to my channel. जैसा कि सबको पता है जन्माष्टमी आने वाला है और जन्माष्टमी के सब मेरे सब्सक्राइबर व्यूवर्स को हार्दिक शुभकामनाएँ। आज मैं जो लोग व्रत रखेंगे उनके लिए एक हेल्दी थाली लेकर आई हूँ, उसकी रेसिपी आप लोग से शेयर करूँगी और चलते हैं, देखते हैं वो थाली में क्या-क्या है।
आज मैं आप लोग को जन्माष्टमी के व्रत के लिए थाली बनाना बताऊँगी और वो व्रत के लोगों को खाने के लिए बहुत ही इजी और टेस्टी रहेगा। तो इसके लिए आप एक साबूदाना ले लें, साबूदाना को पानी में भिगो लें और उसे छः सात घंटा के लिए रख दें। साबूदाना रेडी हो जाएगा। उसके बाद मैं किट्टू का आटा लूँगी। किट्टू का आटा कहीं भी बाज़ार में अवेलेबल है, हर जगह इजी से मिल जाता है और आप किसी भी दुकान में जाकर ले सकते हैं। साबूदाना को मैं देखिए पाँच छः घंटा भिगा के रखी हुई हूँ और ये काफ़ी अच्छा से फ्लफ़ी हो गया है। और तीन चार जितना आदमी का बनाना है उस हिसाब से आलू को बॉईल कर लें। सिंघारा का आटा मैं लूँ, ले ली हूँ और उसका भी हलवा बनाएँगे, बहुत टेस्टी। सबसे पहले एक कढ़ाई लें और उसमें आप घी या तेल जो आप डालना चाहते हैं उसको डालें और धीमी आंच में सिंघारा के आटा जितना बनाना है उतना लेके उसमें डाल के भूनें। धीरे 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 कम आंच में कम फ्लेम करके आप उसको भूनें। भून कर एक प्लेट में निकाल लें। निकालने के बाद उसमें दूध डालें, ठंडा दूध डालें क्योंकि उसमें गांठ बनने लगता है। हाथ से उसको अच्छे से फैलाएं, उसको मसल मसल के उसमें एक भी गांठ नहीं होना चाहिए। तो अच्छे से उसको दूध में पूरा लिक्विड बना लेना है, क्योंकि एक बार जब लिक्विड बन जाएगा ना तो वो कभी गांठ नहीं बनेगा। तो ये ट्रिक करना बहुत ज़रूरी है, तभी आपका सिंघारा के आटा का हलवा बहुत बेस्ट बनेगा। देखिए ये लिक्विड बनकर तैयार हो गया है। दूध में ही जितना आप आटा लें उतना ही दूध डालें, उससे ज़्यादा भी डाल सकते हैं। फिर उसी कढ़ाई में बिना घी का आप उस घोल को डाल दें। डालने के बाद थोड़ा सा उसमें पानी डालें, पानी से अच्छे से प्लेट को धो लें और उसमें फिर से डाल दें। ये एक चीज़ का ध्यान रखेंगे कि ये छोड़ना नहीं है, कंटिन्यू चलाना है। शुगर अपने हिसाब से डालेंगे, जितना आपको मीठा चाहिए उतना डालेंगे, क्योंकि मैं हम लोग शुगर कम खाते हैं इसलिए मैं दो चम्मच ही डाली हूँ। आपको जितना अच्छा लगे अपने स्वाद के अनुसार चीनी डाल सकते हैं। एक चीज़ का फिर मैं बोल रही हूँ, ध्यान रखेंगे, कंटिन्यू इसको चलाते रहेंगे। देखिए ये गाढ़ा हो जाता है पाँच मिनट में और ये हलवा बनकर रेडी हो गया है। एक प्लेट ले, उसमें अच्छे से घी लगाएं, पूरा अच्छे से घी लगाएं और उसको चारों तरफ से स्प्रेड करें। स्प्रेड करने के बाद उसमें सारा हलवा जो है उसको निकालें और निकाल कर उसको अच्छे से सेट कर लें। देखिए ये सेट हो गया है। उसके ऊपर से कोकोनट फ्लैक्स डालें और उसको अच्छे से दबा दें।
चारों तरफ अपने हाथों से उसको गरम गरम में ही ये करना है और अच्छे से उसको दबाना है। ये सिंघारे का आटे का हलवा बहुत ही टेस्टी लगता है, एक बार ज़रूर ट्राई करें। और देखिए इसको मैं कर दी हूँ कंप्लीट, इसको ढक के साइड कर दें। मैं अब बना रही हूँ आलू फ्राई। तो मैं कम ए दिखाने के लिए एक आलू का बना रही हूँ। तो आलू को बॉयल किया हुआ है, उसको मैं छिलका उतार रही हूँ। और सबसे पहले उसका छिलका उतार लें और कढ़ाई को गर्म होने के लिए उसको काट लें। उसमें घी या तेल जो आपको पसंद हो वो डालें। थोड़ा मात्रा में आलू है तो थोड़ा मात्रा में ही तेल डालें। हरी मिर्च ले लें, उसमें अच्छे से ब्राउन होने दें, फिर आलू को डाल लें और थोड़ी देर उसको भूनें। थोड़ी देर उसको भूनने के बाद उसमें अगर थोड़ा सा ब्राउननेस आ जाए तो उसमें अपना सेंधा नमक, पिंक नमक जो घर में अवेलेबल है उसको डालें। उसको डालने के बाद फिर चलाएँ, उसको अच्छे से भूनें। उसमें लाल मिर्चा का पाउडर थोड़ा सा डालें क्योंकि उसका टेस्ट से काफ़ी अच्छा लगता है। भुना हुआ जीरा पाउडर ज़रूर डालें, ये आपके टेस्ट को इन्हेंस करेगा। और धनिया से गार्निश करें, ये आपका बनकर रेडी हो गया। फिर आप सेकंड हो गया, थर्ड के लिए कढ़ाई गरम करें, वो है साबूदाना का खिचड़ी। तेल डालें या घी डालें जो आपकी पसंद हो। और उसमें गरम हो जाए तो हरी मिर्च डाल दें अपने स्वाद के अनुसार। हरी मिर्च थोड़ा ब्राउन हो जाए तो आप उसमें थोड़ा सा मूंगफली डाल दें। मूंगफली को भी थोड़ा देर भुने। आलू डाल दें, लाल मिर्च डाल दें। अगर आप टमाटर व्रत में खाते हैं तो टमाटर डालें और नहीं तो स्किप करें, ये ऑप्शनल है। और पिंक सॉल्ट, सेंधा नमक जो आपके पास है उसको डालें, वाइट नमक ना डालें, व्रत में वाइट नमक नहीं खाया जाता है। साबूदाना को फिर उसी में जितना आपको बनाना है क्वांटिटी के हिसाब से डाल दें और सबको एक साथ भुनें। धनिया के पत्ता से गार्निश करें। देखिए साबूदाना का खिचड़ी बिना चिपके हुए कितना अच्छा से बना है, एकदम फ्रेश अलग-अलग साबूदाना कितना अच्छा लगेगा। और खाने में भी दोस्तों एकदम सॉफ्ट लगेगा ही नहीं कि कोई एकदम ऐसा नहीं एकदम। अब मैं कुट्टू के आटा पे आ रही हूँ। कुट्टू का आटा को पहले गूंदने के लिए एक आलू लेंगे, उसको मसलेंगे क्योंकि कुट्टू के आटा बेलने में बहुत असुविधा होती है। उसके बेस के लिए मैं एक आलू डाल रही हूँ। उसी में गर्म पानी के साथ आप धीरे-धीरे उसको मसल लें। आलू डालने से ये आराम से बेल जाएगा। और इसको अच्छे से गूंद के देखिए गूंद गया है। इसको रेस्ट के लिए 10 मिनट के लिए छोड़ दें।
अब मैं आलू को आलू को मसल रही हूँ। आलू मसल चुके हैं, ये बनेगा आपका साबूदाना का कटलेट। उसके लिए हम पिंक नमक, सेंधा नमक, जो भी नमक है घर में उसको डालें आप। अच्छे से आलू को मसलना है, कोई भी गांठ नहीं होना चाहिए। और उसके बाद मैं उसमें फ्राई किया हुआ रोस्टेड मूंगफली डालूँगी बिना छिलके का। ये काफ़ी क्रंची टेस्ट आता है, इसको ज़रूर डालें। और धनिया का पत्ता भी डालें उसमें। धनिया का पत्ता, हरी मिर्च, ये चिली फ्लेक्स है, उसको भी थोड़ा सा डाल दें अपने टेस्ट के अनुसार। ये कटलेट बहुत लाजवाब बनता है, बच्चों को बहुत पसंद आता है। और हरी मिर्च डाल दें। सब साबूदाना को डाल के अच्छे से उसको मिक्स कर लें, अपने हाथों से अच्छे से मिक्स कर लें। अब मैं पराठा के तरफ, पराठा दिख रहा होगा आपको, आटा को गोल गोल कर ले, सूखा आटा में उसको लगाए पेड़ा को और उस पर ना चकला पे उसको दबा दबा के फैलाएँ। उसको आराम से फैलाएँगे क्योंकि वो टूटे ना, बहुत आराम से बनाना होता है। धीरे धीरे उसको बेलें। इधर फ्राई पैन भी गर्म हो रहा है और आपका पराठा बिल गया। अब मैं धीरे से इसको डालूँगी क्योंकि ये बहुत उठाने में दिक्कत होता है, तो मैं ऐसे पलट के हाथ में रख के और गरम फ्राई पैन में डाल दूँगी। और इधर एक तरफ सिक गया है तो आप उसको पलट दें आराम से और धीरे धीरे आंच पर सेकें उसको। अब मैं कटलेट को तैयार कर रही हूँ, तो हाथ में तेल लगाएं और कटलेट को गोल गोल आप जैसा भी शेप देना चाहते हैं उसमें दे दें। और इधर पराठा दोनों तरफ से सिक गया है, तो आप घी या ऑयल दोनों में आप सेक सकते हैं, जो आपको पसंद हो। तो इस तरह से आप दोनों तरफ पराठे को तेल डाल डाल कर सेक लें और ये कुरकुरा बहुत अच्छा पराठा बनकर रेडी होता है। इधर मैं तेल गरम कर ली हूँ और अपना सारा कटलेट साबूदाना का उसमें डाल दी हूँ और उसको धीरे धीरे आंच में कटलेट को पकने दीजिए। इधर पराठा भी गरम गरम बन रहा है और कम आंच में मैं सेक रही हूँ, अंदर से ये पूरा पक गया है। और दूसरा पराठा भी मैं बेल कर डाल दी हूँ। इधर कटलेट को भी देख लेते हैं, कटलेट थोड़ा थोड़ा ब्राउन होने लगा है और उसको मैं पलट रही हूँ। तो इस तरह से दोस्तों बहुत जल्दी ये रेसिपी सारा बन जाता है और कोई ऐसा नहीं है कि नहीं बनेगा, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, बस थोड़ा सा तैयारी करने की ज़रूरत है। और ये पराठा भी, दूसरा पराठा भी देखिए बन रहा है और तेल का देखिए ये ये भी बनकर रेडी हो रहा है। और मैं अब ले ली हूँ दही। दही में थोड़ा सा पिंक नमक डालें, थोड़ा सा लाल मिर्च डालें और भुना हुआ जीरा से उसको गार्निश करें। पूरा बहुत टेस्टी लगता है ये दही। और इधर हलवा सेट हो गया है, उसको जो शेप में आप काटना चाहते हैं उसे काटें। मैं बर्फ़ी सेट में काटूँगी, उसे आपको जो पसंद है वैसा शेप दे दे सकते हैं। ये देखिए, ये बन गया आपका व्रत का थाली। और ये कटलेट कटलेट के साथ एक चीज़ मैं आज नहीं बना पाई हूँ, वो है धनिया की चटनी, सात्विक चटनी। वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। वो चटनी इस कटलेट के साथ ज़रूर बनाएं, ज़रूर खाएं और बहुत टेस्टी लगेगा। उसमें लहसुन प्याज तो है ही नहीं है, तो वो व्रत में खा सकते हैं आप, तो बहुत अच्छा लगता है, बच्चों को तो बहुत पसंद आता है। और ये है कुट्टू का पराठा। ये कुट्टू गर्म होता है, इसके लिए मैं दही रखी हूँ, दही के साथ खाएं और आलू फ्राई ज़रूर लें। ये तीनों आप बना के खा सकते हैं। साबूदाना की खिचड़ी और ये हलवा दोनों काफ़ी लाजवाब लगता है, तो ये दोनों आप एक साथ बना के खा सकते हैं। ऊपर से कटलेट तो है ही है, कटलेट तो भैया बहुत ही लाजवाब है। ये खाना सब देख के ना मुझे लग रहा है कि यम्मी खाना है एकदम। और शाम को पेट भर के खाएं, ज़्यादा तेल मसाला ज़्यादा कुछ है नहीं, तो आप हमेशा एकदम निश्चिंत रहेंगे। आप लोग को ये थाली अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हेल्दी रहें, हमेशा हेल्दी खाना खाएं और मेरे चैनल से बने रहें। थैंक यू दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।